प्रॉपर्टी इंडिया में आपका एक बर फिर से स्वागत है जिस गती से हमारे शहरों में घर बन रहे हैं और बिक रहे हैं वो देखकर अच्छे-च्छे हैरान रह जाते हैं प्रॉपर्टी के बाजार में दाउं तो सभी लगाना चाहते हैं लेकिन उसके लिए उन्हें जरूरत होती है किसी की एक्सपर्ट एडवाइस की जब खरीदार प्रॉपर्टी खरीदने जाता है तो इतने सारे प्रॉपर्जेक्ट से देखकर वो असमंजस में पढ़ जाता है कि किस के दावों पर भरोसा करें और पैसा लगारें ऐसे में अगर उनको कोई उन प्रोजेक्स की रेटिंग दे दे तो काम कितना असान हो सकता है ऐसा ही किया है कृसल रियल इस्टेट स्टार रेटिंग ने चलिए आज पूरे के प्रॉपटी बजार का जाइजा लेते हैं हमारे साथ हमारे स्टूडियोज में है श्री सचिन निगम प्रेजडन्ट क्रिसल रियल स्टेट रेटिंग्स हमारे साथ है सचिन आपका बहुत-बहुत स्वागत है प्रॉपर्ट इंडिया में बात करते हैं पूने की कुछ बताईए पूने के बारे में डेमोग्राफिक स्टॉक्चर कैसा है किस परकार का बाजार है किस परकार का वहाँ पर आप उच्छाल देखते हैं आने वाले समय में जी शुक्रिया पूने जो है भारत का आठवा सबसे बड़ा शहर है महराष्ट में बंबई के बाद ये सेकेंड सबसे बड़ा शहर है और महराष्ट की सांस्कृतिक राजधानी की नाम से जाना जाता है अगर हम डेमॉगरफिक प्रोफाइल बात करें तो पूने की चार-पाँ चीज़े जो है वुग खासियत हैं जो उभर ती है सबसे पहले कि कॉपरट प्रोफाइल हम बात करते हैं तो पूने में जो है बहुत ही अच्छ हमिश्रन है Old World Industries का in terms of manufacturing Auto का काफी सारा यहां पे वो है बड़े-बड़े companies की यहां पे अपनी set-up है factories है pharmaceutical है heavy engineering है तो manufacturing set-up का काफी अच्छा है उसके अलावा IT और ITES और new age industries जो है वो यहां पे काफी सारी service sectors अगेरा का भी development है काफी तो यह बहुत ही अच्छा mission आ जाता है पुने में दूसरा है इसकी connectivity connectivity के हिसाब से बहुत अच्छे से connected है rest of the India के साथ में तीसरा है proximity to Bombay जो कि financial capital है इंडिया का यहां से दो तीन घंटे में आप Bombay पहुँच सकते हैं चौता है जिस तरह का यहां पे infrastructure वगेरा में development हुआ है वो city की growth को aid करता है और पांच्वा जो है वो है educational hub रह चुका है है पुने तो अगर यह पांच्व छे चीजों को अगर हम ले के साथ में चले तो एक बहुत रियल एस्टेट के perspective से बहुत ही अच्छा मिश्रन आता है और जो कि यहां के रियल एस्टेट development को वो कर रहा है एड कर रहा है जाहर तोर पे पुने के बारे में तो हम सभी जानते थे कि एक educational hub रहा है वहां पे हमेशा से ही देश भर के चात्र जाते रहें लेकिन आईटी का भी अब बहुत जोर हो गया है तो क्या वहां पे influx जो भार के migrants आ रहे हैं वो बढ़ गया है और उसकी वजह से क्या वहां पर आब रियल एस्टेट की मांग बढ़ती जा रहे है जी बिलकुल तो जैसे मैंने कहा कोपरेट प्रोफाइल के साब से देखे तो IT, ITS, New Age Industries काफी आई हैं सारे भारत के प्रमुक आईटी जो कंपनीस हैं उनका यहां पर सेट अप है उसके मारे प्लस मैनिफेक्टरिंग का काफी सेट अप है आटो के नहीं नहीं वो आ रहे हैं यहां पर आटो आटो एंसेडरी रहा है यह जब इस तरह का इंफलक्स हो रहा है तो यह जो नए प्रोफेशनल्स हैं जो कि शहर में आ रहे हैं उन लोग यह डिमांड को फ्यूल कर रहे हैं क्योंकि उनकी रिप्रोजेक्स में कंजूम करने के लिए तो उसमारे यह काफी सारा यहां पर डेवलप्मेंट हो सचिन किस परदार का बाजार है क्या एंड यूजर ड्रिवन है क्योंकि देखा जादा तर यह गया है कि पूने शुरुवात में एक एंड यूजर मार्किट था लेकिन हाल फिलाल शायद पिछले एक से दो सालों में यहां पर बहुत सारे निवेशक आ गए जिसकी काफी हद तक यह एंड यूजर ड्रिवन मार्केट ही है लेकिन अब वो कॉंपोजेशन पिछले कई दो-तीन सालों में यह चेंज हो रहा है तो पहले जहां पर 90-95% एंड यूजर ड्रिवन था आज की तारिक में आनुमान है कि 80% के करीब अभी भी एंड यूजर ड्रिवन है और बाकी फिर जो है वो इन्वेस्टर्स वागेरा जो बालेस 20% है अब इन्वेस्टर्स वो करते हैं अगर किस तरह के लोग यहां पर इन्वेस्ट कर रहे हैं अगर हम देखे तो राज की तारिक में भी राउंड अबाउट 70% लोग जो इन्वेस्ट कर रहे हैं वो पू तो यह धीरे धीरे composition जरूर चेंज हो रहा है लेकिन main चीज क्या है कि जहां पे भी इस तरह का infrastructure support रहेगा और नए नए companies आके set up करेंगे और existing companies है वो expand करते रहेंगे तो यह market real estate के हिसाब से हमेशा बढ़ेगा ही और दूसरा end user driven primarily फिर भी रहेगा यहां के hot spots कौन से हैं कहां पे लोग सबसे ज्यादा पैसा लगाते हैं जी तो अगर पूने की जोग्रफी कर हम देखेंगे तो जो central पूने हैं जो traditional areas रहे हैं शिवाजी नगर डेकन वगेरा वहां पे तो land passes कुछ हम है नहीं अब वहां पे क्या हो रहा है कि standalone redevelopment हो रहे है stand-alone buildings आ रही है वो और typically because वो central पूने है वहां पे luxury projects ज्यादा आ रहे हैं अब रहे गया कि नए developments कहां हो रहे हैं तो नए developments की दो hot spots हैं एक है eastern पूने में जहां की basically जो वहां पे नए जो central business districts वगेरा आए होए हैं जो की primarily BFSI IT और ITES driven है और कुछ manufacturing units भी आ रहे हैं रंजन गाओं अगेरा में उस मारे से eastern side पे काफी development हो रहा है जैसे की कल्यानी नगर, विमान नगर, खराडी, मगरपटा ये सारी areas हैं दूसरा जहां पे काफी development देखा जा रहा है वो है western side of पूने जो की जहां पे basically IT driven development जादा है और वो है basically हिंजे वाड़ी और उसके आसपास के area जो की primarily IT driven है तो ये दो side में काफी हम development देख रहे हैं इस समय जो व्यक्ति जो निवेशक क्रेस्ट का सहारा लेकर एक market को एक project को परखना चाहते हैं वो कैसे परखे क्रेस्ट के बारे में थोड़ा बताईए कितने point rating है किस प्रकार और कितने मापदंडों पर आप प्रोजेक्ट को और एक market को rate करते हैं जे तो क्रेस्ट जो है वो एक city specific grading है और ये benchmark करती है एक project को on a scale of 8 point scale में जिसमें की non deliverable सबसे कम है और 7 star सबसे जादा है इसमें हम लोग basically 5 broad मापदंडों पर इसको evaluate करते हैं किसी भी project को एक है सबसे पहले है developer quality तो किस तरह का developer है क्या उनका experience रहा है क्या उनका track record रहा है तुराने projects पे वगएरा दूसरा हम देखते है construction quality related issues तो उसमें किस तरह की construction consultants को एंपैनल किया है क्या उनका experience है किस तरह की techniques यूज कर रहे है वो सब पूरा देखा जाता है तीसरा है project के financials कि किस तरह से project का financial tailor किया गया है कितने land acquisition cost है कहां से customer advances पैसे से कितने आएंगे पैसे खुद का कितना है लगाया हुआ है यह सर चौता हम देखते हैं approval के हिसाब से कि legal वगएरा कैसा है agreements कैसे है approval सारे place में है की नहीं है और पांचों हम देखते हैं कि कुछ एक नया innovation लेकर आए है project में कि नहीं किस तरह से मालग कुछ नई टेक्निक्स लेकर आए है कुछ नया innovation लाए है तो इन पांचों मापदांडों पर देखके फिर हम लोग project को rate करते है जैसा मैंने बोला यह project specific है और city specific है तो यह हम लोग active benchmarking करते एक शहर में for each individual project और अगर कोई इनसान इसका इस्तेमाल करता है तो किस तरह से वो अपना decision making में इसका इस्तेमाल कर सकता है और क्या यह जो क्रेस्ट की इस्तेमाल कर सकते है as a credible third party opinion on a particular project and उसका दूसरा तरह से इस तरह से इस्तेमाल कर सकते है कि यह जो 5 broad parameter है उस पे हम लोग evaluate करते है बट उन पांचो parameters के अंदर पे भी बहुत सारे sub parameters है तो यह 360 degree evaluation होता है एक particular project का from a credible third party agency like crystal which is India's premier rating agency तो यह एक additional comfort factor देता है एक in consumer को कि जिस project में वो अपना पैसा लगा रहे हैं उस project में सब कुछ ठीक है की नहीं है एक number one दूसरा जो आपने पूछा था कि इसको किस तरह से हम लोग review करते हैं तो यह one time exercise नहीं है जब तक यह project complete हो के hand over नहीं होता है तब तक हम इसका annual surveillance करते हैं और review करते हैं और उसक तो track करते हैं उसके progress के against तो जिस तरह से progress होती है उस तरह से या तो project same level पे रहता है या upgrade होता है यह downgrade होता है यह continuous और यह सारी चीजे हमारे website पे available होती है और सचिन मेरे ख्याल से अब वक्त है उस चीज का जिसका हम सब को इंतजार होता है हमारे दर्शकों को इंतजार होता है उन projects का जिनको आपने rate किया है परखा है जाचा है और क्या rating दी है थोड़ा बताई उन projects के बारे में तो पूने में हमने काफी सारे projects की rating किया तो उसमें से तीन projects के बारे में थोड़ा सब बात करना चाहूंगा सबसे पहला है pristine profile project जो है यह वाकड में स्थित है यह project and इस का कि you know past पे उनोंने 1.85 million square feet तक की project develops किये हैं जिसमें की 10 project उनोंने complete किया हुआ है यह काफी सार ब्लॉक्स है इसमें और तो इनका level of completion कई blocks में 70% है और कई blocks 100% complete हो चुके हैं आज की तारिक में यह project 94% sold है तो इन सारे parameters जो crest के हैं उस पे हम लोग ने evaluate करते हुए इसको पूल 5 star का दरजा दिया है दूसरा जो project है जिसके बारे में बात करना चाहूंगा वो है मालपानी ग्रीन्स का project जो की मालपानी estate developers है उनोंने develop किया है यह project भी वाकड में स्तित है और 200,000 square feet के करीब कप इनोंने मालपानी estates ने development किया है पास्ट में और यह project आज की तारिक में 100% complete ह और about 80% के करीब इसका sales भी हो चुकी है इसको भी सारे parameters पे देखते हुए हमने इसको evaluate किया और इसको पूने का 6 star की grading दी थी इसरा जो project है जिसके बारे में मैं आपको बगाऊंगा वो है sky strongbird phase 1 इसको जो developer है वो है energy sky developers और इनका about 900,000 square feet का इनके पास इनोंने development किया है in the past और आज की तारिक में ये project 40% complete है और 85% के करीब आज की तारिक में sold है इसको भी हम लोग में पूरा evaluate करते हुए पूने 5 star का दर्जा दिया था तो सचिन आपसे आखिर में ये भी जानना चाहेंगे कि अगर आपने जिस तरह से बताएं हैं ये project अच्छे rating वाले हैं इस type के projects में अगर हमारे दर्शक invest करते हैं तो किस तरह का return रहता है पूने में? दिखिए जो returns है वो project to project और micro market to micro market भी vary करता है बड़ हमने ये देखा है कि on a long term basis पूने का जो reality market है उसने काफी अच्छे returns दिये हैं और जिस तरह की demographic है city की उसमें मेरे ख्याल से अगर कोई भी जाए वो end user हो चाहे वो निवेशक हो कोई भी हो अगर वो invest करता है and over a long term period दे demographic है वो returns उनको काफी अच्छे मिलेंगे उसमें कोई आशंका की बात नहीं है क्यूंकि जादातर लोग जो हमें सवाल भेजते हैं जिनकी शंका होती है वो ये जाना चाहते हैं कि दाम कितनी देश से बड़ें कि ultimately निवेशकों के लिए दाम ही सबसे जादा important होता है लेकिन देखा यह गया है कि पिछले साल दो साल में जो मंदी आई है उसके चलते बड़े शेरों में नहीं छोटे शेरों में भी जो returns थे वो अब काफी हद तक नीचे आगें तो एक अगर निवेशक है जो पूने की तरफ देखता है तो उसको कितने realistic returns लेके चलना चाहिए उस हिसाब से exorbitant return जो आप पहले बोल रहे थे वो तो अभी out of question or picture हो गया है बट फिर भी over a long term reasonably long term period I think 10-15% तक का returns तो बहुत easily आज की तारिक में मिल सकता है पूने जैसे market में और जाते जाते एक सवाल आपसे यह पूजाते हैं कि आपने कुछ hot spots हमें बताये थे तो इन hot spots में से अगर कुछ हम good performing hot spots की बात करें तो थोड़ा उन पर रॉष्णी डाल दीजे तो जैसे मैंने बोला कि आगर आप देखें तो lot of these hot spots जो है वो eastern side of the city में है and western side में भी है तो यह हिंजे वाडी है यह अपना विमान नगर है खराडी है मगरपट्टा है यह सारे जो एरियास है वो काफी उभर कर आएं पिछले कुछ सालों में और यहां पर इंफ्रस्ट्रॉक्ट्रॉक्टर डेवलप्मेंट वगरा भी बहुत अच्छा हुआ है और उस हिसाब से property rates और यहां पर काफी appreciate हुए है और वैसा पूने मे तो काफी लोगों के पहुंच से बाहर होगे लेकिन पूने अपने आप में एक अच्छा alternative उभर के आया है और जैसा कि सचेन ने का कि market अभी भी अच्छा है और वहां कि जो निवेश के जो वहाँ पर जरिया है वो भी काफी सहज है और वहाँ पर आने वाले समय भी काफी अच्छा एक महाल बना रहेगा सचेन आप हमारे स्टूडियो में आ रहा है उपने इतने सारे प्रशनों का जवाब दिया खासकर पूने से हमको अवगत कराया और हमारे दर्शकों को भी अवगत कराया और रेटिंग्स के बारे में बताया उसके लिए आपका बहुत- आपका बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत